अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब सेफ़ होंगे। तो जैसे कि आपने देखा कि हम सीख कबाब malai seekh biryani बनाने वाले हैं। तो अगर आपने मेरे सीख कबाब की रेसिपी नहीं देखी है तो ऊपर लिंक है I card में, क्लिक करके ज़रूर देख लीजिए। तो इस तरीके से देखिए मैंने सीख का मसाला मैरिनेट करके और प्रीवियस नाइट ही सीख बना के रख ली थी ताकि नेक्स्ट डे मेरे लिए इजी हो जाए बिरयानी बनाना, टाइम मेरा थोड़ा सेफ हो जाए। हम इस तरीके से रात में सीख बना के रख सकते हैं और इसे बना के और एयर टाइट कंटेनर में इसे रख के फ्रिज में रख लीजिए। दूसरे दिन थोड़ी देर पहले निकाल के रखिए रूम टेम्परेचर पे और इजी हो जाता है। तो अब रात हो चुकी है तो हम मिलेंगे सुबह इंशाअल्लाह। तो सबसे पहले तो हमने जो ये रात में सीख बनाई थी इसे हम निकाल के रूम टेम्परेचर पर आने देंगे और जब तक कि बिरयानी का मसाला बनाते हैं, जो कि देखिए इसमें लौंग, जावित्री, जायफल, बादियान और छोटी इलायची, हरी इलायची है। इसे हमें पीस लेना है। ये बिरयानी में बहुत ही अच्छा खुशबू का काम करता है, बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर और बहुत अच्छी एरोमेटिक्स खुशबू आती है बिरयानी में। और ये हमारा बिरयानी का मसाला रेडी हो चुका है। जब हम बिरयानी में लेयर लगाएंगे जब हम इसका इस्तेमाल करेंगे। 4 टेबलस्पून ग्रीन चिली पेस्ट है ये, 5 बड़ी प्याज है और 5 पोटैटो थे आलू, उसे मैंने इस तरीके से कट कर ली थी। और 1 किलो बासमती राइस है ये। राइस को वॉश कर लेंगे और आधे घंटे के लिए इसे सोक करके रख देंगे पानी में। 1 कप मेयोनीज़ लेंगे, 1 कप दूध और 250 ml का ये जो अमूल का फ्रेश क्रीम होता है ये पूरा 250 ml की पैकेट में इसमें ऐड कर रही हूँ। हाफ कप अमूल का प्रोसेस चीज़ है ये, इसे हम ग्रेट करके इस तरीके से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसे साइड में रख देते हैं। साथ ही साथ इसमें हम ये देखिए ये बादाम का पेस्ट है, 100 ग्राम बादाम का पैकेट था जिसका ये 1 कप पेस्ट बना है। रात में सोक करके रख लीजिए आलमंड को और सुबह में उठ के इसका इस तरीके से पेस्ट बना लीजिए। इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और मिक्स करके इसे रख देंगे।
अब हम प्याज को अच्छी तरीके से चॉप कर लेंगे इस तरीके से। इन मसालों के अलावा मैं आपको बताती हूँ कि जो चावल में हमें डालना है तेज़ पत्ता है, शाह ज़ीरा है, इलायची, लौंग और दालचीनी है। ये हम चावल का जो पानी बनाएंगे उसमें हम इसे ऐड करेंगे और बॉईल होने देंगे। जब पानी बॉईल होने लगेगा तब हम इसमें चावल डालेंगे। ये देखिए, ये चिकन स्टॉक का जो क्यूब होता है वो है, ये 2 ले लेंगे। मीनवाइल क्लीनिंग का भी काम हो गया, जिसमें कि मॉपिंग में अहमद ने भी हेल्प किया था, thanks to Ahmad. चावल को पकाने के लिए इस तरीके से मैंने काफ़ी सारा पानी ली हूँ, जिसमें मैं ये अखे गरम मसाले और साथ ही साथ ये 2 हरी मिर्च है जिसे थोड़ा सा स्लिट करके मैंने डाल दी हूँ। साथ ही साथ 2 टेबलस्पून इसमें ऑयल ऐड की हूँ। कुछ ये मिंट लीफ ऐड करेंगे और इसे बॉईल होने देंगे। अब जो हमारे पास पोटैटोज़ है, जो आलू हैं, इसे हम फ्राई कर लेंगे। ये बिरयानी में फ्राई आलूज़ बहुत ही अच्छे लगते हैं। हल्का गोल्डन सा कलर आने के बाद इसे निकाल लेंगे। राइस के लिए जो हमने पानी उबाला था इसमें अच्छा खासा बॉईल आ गया। अब इसमें हम जो हमारा सोक्ड राइस है वो हम इसमें ऐड कर लेंगे। आलू फ्राई करने के बाद जो ये रिमेनिंग ऑयल है इसी में हम जो अखे गरम मसाले थे वो ऐड कर लेंगे और साथ ही साथ जो हमने अनियन इस तरीके से चॉप्ड करके रखी थी, जो कटा हुआ प्याज था वो इसमें ऐड करके इसे हम हल्का सा पिंक होने देंगे। ये हमारे नेबर में कोविड पॉजिटिव आ गया है, इसीलिए बिल्डिंग में बीएमसी वाले आए थे चेकिंग के लिए। तो इन लोगों ने हम सबको चेक किया तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग सबका तो नॉर्मल आया है अल्लाह के शुक्र से। तो ये 2 चिकन स्टॉक क्यूब्स हैं, इसमें हम 4 टेबलस्पून ज़ीरा पाउडर, 5 टेबलस्पून धनिया पाउडर, 3 टेबलस्पून गरम मसाला पाउडर और 1 टेबलस्पून ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिरी पाउडर ऐड करेंगे।
हमारी प्याज जो है वो अब अच्छी तरीके से गल चुकी है, पिंक हो चुकी है। तो अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रहे हैं जो कि 5 टेबलस्पून के करीब है। साथ ही साथ हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने ग्रीन चिली पेस्ट बनाया था वो ऐड कर लेंगे और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे और मसाले को अच्छे से भूनते जाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप के करीब दही है। ये हमारी जो दही है वो ज़्यादा खट्टी नहीं होती है, इसीलिए मैंने इसमें 1 कप दही ऐड की हूँ। और साथ ही साथ जो हमने अभी ये जो स्पाइसेस निकाले थे वो हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसे मिला के अच्छे से भून लेंगे। मसाला काफ़ी अच्छा भून गया है, अच्छे से खुशबू आ रही है, ऑयल भी सेपरेट हो गया है। तो अब हम इसमें जो हमारा ये वाइट ग्रेवी है अब हम इसमें ये ऐड कर लेंगे। इसे ऐड करके हमें अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेना है और 10 से 15 मिनट के लिए इसे हम स्लो फ्लेम पे, medium to medium low flame पे हमें इसे पकाना है। ऑयल सेपरेट हो गया है और मैंने देखिए इसमें जायके के हिसाब से नमक ऐड की हूँ। इसे अच्छी तरीके से पका लेंगे। ऑयल सेपरेट हो चुका था और देखिए इस तरीके की इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक नहीं और बहुत ज़्यादा फ्लोई नहीं, इस तरीके से ये इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। पकाते हुए मुझे 15 मिनट हो गया है मीडियम फ्लेम पे। अब हम फ्लेम ऑफ कर देते हैं क्योंकि हमारी ग्रेवी ये रेडी हो चुकी है। हमारा राइस भी अब अच्छी तरीके से पक गया है, 90% ये पक चुका है, 10% ये दम पे पकेगा। तो सबसे पहले तो देखिए मैंने थोड़ा सा पतीली में जिसमें भी आप बनाने वाले हो, लेयर लगाने वाले हो, उसको थोड़ा सा ग्रीस कर लीजिए दही घी से। उसके बाद में उसमें थोड़ा सा राइस डाल के और फिर हमारी ये वाइट ग्रेवी हम डालेंगे। और जो हमने मसाला बिरयानी के लिए पीसा था, जो हमारा मैजिकल मसाला है, ये हम इसमें ऐड करेंगे। फिर से हम इसमें चावल का लेयर लगाएंगे और लेयर्स आप चाहें तो अपने हिसाब से भी लगा सकते हैं। मैंने इसमें 3 से 4 लेयर लगाई हूँ। ग्रेवी और राइस का लेयर्स लगाते जाइए। उसके बीच में हमें पुदीना और कोतमीर से और जो हमारा बिरयानी का मसाला है और ब्रिश्ता, ये भी हमें साथ साथ में इसमें ऐड करते रहना है। इस तरीके से स्प्रिंकल करते जाइए। जो रिमेनिंग राइस है वो भी मैं इसमें ऐड करूँगी। और अब हम इसमें फिर से हरा धनिया और ब्रिश्ता और वो जो हमारा मसाला है वो हम इस पर स्प्रिंकल कर लेंगे।
अब जो हमने सीख बनाई थी, सीख और जो हमने पोटैटोज़ फ्राई किए थे वो हम इसमें फाइनली ऊपर से रख लेंगे। थोड़ा सा राइस मैंने बचा ली थी ऊपर से इस तरीके से डालने के लिए। राइस डालने के बाद मैंने ये जो हमारा बिरयानी का मैजिकल मसाला है वो ऐड कर लेंगे। इसे फिर से हम गार्निश करेंगे हरा धनिया और पुदीने के साथ। बरिश्ता हम डाल देंगे और इसे मैंने 4 टेबलस्पून के करीब दूध था जिसमें मैंने ज़ाफ़रान भिगा दी थी, इस तरीके से देखिए। अब वो हम इसमें ऊपर से डाल लेंगे और साथ ही साथ में हम इसमें 2 टेबलस्पून के करीब घी डाल देंगे। इससे इसका बड़ा अच्छा खुशबू और बड़ी अच्छी सा टेस्ट आएगा। जो घी है वो एब्जॉर्ब होके नीचे तक के चला जाएगा। अब हम इसे 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे और फिर उसके बाद पेपर लगा के मैं इसे लो फ्लेम पे पकाऊंगी। टिल then जो मैसअप हुआ है उसे क्लीन कर लेते हैं। नॉन स्टिक को वॉश करने के लिए इसमें हम गर्म पानी ऐड करेंगे, साथ ही साथ डिश वॉशर, और इसे हम अपने हाथ से भी क्लीन करेंगे तो ये क्लीन हो जाता है, किसी स्क्रब की ज़रूरत नहीं है। और हमारी ये malai seekh biryani बन के रेडी हो चुकी है। ज़बरदस्त सी बिरयानी, ज़बरदस्त सी खुशबू आ रही है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये malai seekh biryani की वीडियो, ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो इसे ज़रूर बनाइए इस बकरा ईद पे और मुझे बताइए कमेंट में कि आपको ये बिरयानी कैसी लगी। आपके फीडबैक ज़रूर लिखिए कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और अगर डिसलाइक कीजिए तो मुझे प्लीज़ कमेंट में लिखिए कि किस वजह से आप डिसलाइक कर रहे हैं, मुझे क्या इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए। तो इंशाल्लाह हम फिर मिलेंगे अपने किसी नए व्लॉग के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ and take a very good care of yourself. Bye bye.